हेलो फ्रेंड्स, आपने अपने मोबाइल के keyboards पर देखा होगा जब आप कुछ टाइप करते हैं तो आपका कीबोर्ड आपको सजेशन देता है कि आप आप ये नेक्स्ट वर्ड टाइप कर दीजिए। ये कैसे करता है? आज के डेमो में मैं आपको यही दिखाने जा रहा हूँ कि आप खुद ये प्रोग्राम कैसे लिख सकते हैं। सबसे पहले मैं आपको ये प्रोग्राम चला के दिखाता हूँ, फिर मैं आपको कोड वॉक थ्रू करवाऊंगा। तो इसको चलाना कैसे है, एक कमांड प्रॉम्प्ट पे चलेगा ये, और पाइथन और फाइल का नाम। अब आप खुद टाइप कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं टाइप करता हूँ आई, और जैसे ही मैं स्पेस दबाऊंगा ये मुझे सजेशन देगा कि मेरा नेक्स्ट वर्ड क्या हो सकता है। मैं चाहे तो लाइक टाइप कर सकता हूँ, चाहे कुछ और टाइप कर सकता हूँ। सबसे पहले पॉजिटिव टेस्ट केस करते हैं। मैं टाइप करता हूँ आई लाइक, तो ये कहता है कि मेरे पास दो पॉसिबिलिटीज़ हैं, या तो मैं एम एल टाइप करूँ या मैं रीडिंग टाइप करूँ या मैं कुछ और भी टाइप कर सकता हूँ। तो अगर मैं एम एल टाइप करता हूँ तो ये कहता है कि बुक्स, तो इसका मतलब है I like M L books, right. तो इसने मेरे को खुद बताता गया कि मैं क्या टाइप करूं। ये यूज़र गाइडेंस, यूज़र नेविगेशन इसमें इजी हो जाता है। मैं आप कुछ और एक दूसरा एग्जांपल लेके देखता हूँ। आई लाइक, मैं आपको टैब दबाता हूँ तो ऑटो कंप्लीट कर देगा लाइक, तो उसने खुद बता दिया कि आई लाइक एम एल और रीडिंग। सपोज मैं रीडिंग टाइप करता हूँ और ये कहता है आप क्या पढ़ना पसंद करते हैं, आई लाइक रीडिंग बुक्स और I like reading M L. मैं करता हूँ I like reading M L, तो कहता है कि इसके पास सजेशंस ख़त्म हो चुके हैं, इससे आगे सजेशन नहीं है। अब मैं आपको कुछ नेगेटिव टेस्ट केस दिखाता हूँ। इसको मैं दोबारा चलाता हूँ। चलिए मैं लिखता हूँ आई, मैं कहता हूँ लाइक नहीं लिखता मैं, तो मैं लिखता हूँ love, I love reading books, ये मैं लिखना चाहता हूँ। अब इस मॉडल के पास ये मॉडल ट्रेंड नहीं है कि लव के बाद क्या आना चाहिए, तो आ, मैं लिखता हूँ रीडिंग बुक्स, इसके पास कोई सजेशन नहीं है, राइट। अब मैं आपको एक और नेगेटिव टेस्ट केस दिखाता हूँ, I like M L reading. अब मैं चाहता हूँ आई लाइक, सपोज मैं लिखता हूँ फ्लावर्स, अब इसके पास कोई सजेशन नहीं है। ये ऐसा क्यों कर रहा है कि कुछ जगह पे इसके पास सजेशंस हैं, कुछ जगह पे इसके पास सजेशंस नहीं है। इसके लिए मैं आपको ट्रेनिंग डाटा दिखाता हूँ। ये है इस एल्गोरिथम का ट्रेनिंग डाटा। मैंने इसको तीन सेंटेंसेस से ट्रेन किया है, I like M L books, I like reading books and do you like reading M L. मैंने पहले केस में ये डाला था आई और फिर डाला था लाइक। तो सबसे पहले जैसे ही मैंने डाला आई, तो इसके पास आई के बाद दो पॉसिबिलिटीज बनती हैं, या तो मैं लाइक टाइप करूंगा और इसके पास कुछ भी नहीं है लाइक के अलावा, तो इसने मेरे को सिर्फ एक ही सजेशन दिया। अब मैं लिख देता हूँ लाइक, लाइक के बाद या तो एम एल टाइप कर सकता हूँ या रीडिंग टाइप कर सकता हूँ। तो इसने मेरे को दो सजेशन दिए, एम एल या रीडिंग। अगर मैं एम एल टाइप करता हूँ जैसा मैंने फर्स्ट केस में किया था, तो ये कहता है कि बुक्स। नॉर्मली तो ये एक ऐसा डेटाबेस है जो इस एल्गोरिथम के दिमाग में है कि अगर एक यूज़र आता है और आई टाइप करता है तो बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि वो लाइक टाइप करेगा। हमारे मोबाइल के keyboards भी इसी प्रिंसिपल पे काम करते हैं। वो उनके पास एक डेटाबेस होता है जो हम टाइप करते हैं आज तक, वो स्टोर कर लेते हैं। यहाँ पे डेमोन्स्ट्रेशन के लिए मैंने सिर्फ तीन सेंटेंसेस डाले हैं। इस कोड को मैं गिटहब पे डाल रहा हूँ, आप वहाँ से ले सकते हैं और आप इसको ट्वीक कर सकते हैं। आप इस डेटाबेस को बढ़ा सकते हैं या यूज़र जब भी कोई टाइप करेगा तो आप उसको ऑटोमेटिकली स्टोर कर सकते हैं। अब मैं आपको लेके चलता हूँ कोड के ऊपर। तो सबसे पहले मैंने दिया कि मेरा टेस्ट सॉरी ट्रेनिंग डाटा कहाँ पे है। ये ट्रेनिंग डाटा के फाइल का नाम है, जैसा कि आप देख सकते हैं test text dot T X T. और इसके बाद मैंने तीन डिक्शनरीज बनाई हैं। पहली होती है first possible words. First possible word जो उनसे होते हैं उसमें होगा आई, आई या डू. तो सबसे पहला वर्ड होगा, जब भी यूजर स्टार्ट करना टाइप करेगा तो उसको प्रोग्राम को पता होना चाहिए कि वो पहला वर्ड क्या हो सकता है। पहला और सेकंड वर्ड स्पेशल कैरेक्टर है, इसलिए मुझे दो डिक्शनरी बनानी पड़ी, पहले first possible words and second possible words. उसके बाद आती हैं ट्रांजिशंस। उसके बाद जितने भी पॉसिबिलिटीज हैं, I like, I love, like reading, reading books, books, M L books, वो सब ट्रांजिशंस के अंदर आ जाएंगी। एक ट्रांजिशन के बाद दूसरे ट्रांजिशन की प्रोबेबिलिटी क्या होगी, आप जैसा कि यहाँ देख सकते हैं, जैसा मैंने शुरू में बताया था। अब मैं आपको तीनों डिक्शनरीज यहाँ पर खोल के दिखाता हूँ। सबसे पहले लेते हैं फर्स्ट पॉसिबल वर्ड्स, आई और डू, यही दो पॉसिबिलिटी बनती हैं क्योंकि यहाँ पे तीन सेंटेंसेस हैं, तो जिसमें से पहले दो सेंटेंसेस में आई आ रहा है तो आई की प्रोबेबिलिटी आने की हो गई 66% और डू की प्रोबेबिलिटी होगी one third, that is 33%। Now हम लेते हैं second word. Second possible words आते हैं, आई के बाद क्या आ सकता है। आई के बाद यहाँ पे सिर्फ लाइक आ रहा है, तो इसने 100% पॉसिबिलिटी दी, आई के बाद लाइक आएगा और उसकी पॉसिबिलिटी 100% है, वन मीन्स वन इंटू हंड्रेड, hundred percent. और अगर डू आता है तो डू के बाद भी सिर्फ एक ही सेंटेंस आया है, do you, do you like, तो ये भी 100% है। अगर मैं यहाँ पे एक सेंटेंस और ऐड कर दूंगा, डू आई, और उसके बाद मैं इस मॉडल को फिर से ट्रेन करूंगा तो आप देखेंगे यहाँ पे आ, दो आ जाएंगे, do you and do I, और दोनों की प्रोबेबिलिटी 50% हो जाएगी, डू आई फ्लावर्स, करेक्ट। और मैं इसको फिर से चलाता हूँ, एक मैं ब्रेक पॉइंट लगा लूँगा ताकि वेरिएबल्स पॉपुलेट हो सके। स्टार्ट किया, कंटिन्यू किया, और अब देखते हैं फर्स्ट और सेकंड में क्या आता है। सेकंड पॉसिबल वर्ड्स, जैसा कि हमने यह अंदाज़ा लगाया था, डू के बाद अब दो पॉसिबिलिटीज हैं, या तो डू के बाद आई आएगा या डू के बाद यू आएगा, और दोनों एज क्योंकि सिर्फ दो हैं तो 50-50 प्रोबेबिलिटी डिवाइड हो जाएगी। यही चीज़ अगर हम चला के देखते हैं कोड के ऊपर यहाँ पर, तो बनेगा डू या यू या आई। मैं टाइप करता हूँ सपोज यू, तो वो कहेगा लाइक, तो मैं कहता हूँ लाइक रीडिंग। अब लाइक के बाद रीडिंग क्यों आया है? लाइक के बाद रीडिंग है और लाइक से पहले वाला जो वर्ड है वो इसमें कंसिडर हुआ है। लाइक से पहले था यू, लाइक यू, तो इसके बाद क्योंकि लोगों ने रीडिंग टाइप किया है तो इसलिए इसने सिर्फ एक ही सजेशन दिया, यू लाइक रीडिंग। ये है ट्रांजिशंस, ये है आपके ट्रांजिशंस। तो ये ट्रांजिशन जो सी हैं, यू लाइक, देखते हैं अभी यू और लाइक कहाँ है। यू लाइक, यू लाइक के बाद इसने बोला कि इसके जो प्रोबेबिलिटी है हंड्रेड परसेंट रीडिंग ही आएगी, इसलिए सिर्फ इसने एक ही सजेशन दिया है। आई होप आपको डाटा का फ्लो अब तक समझ आ गया होगा कि कैसे हो रहा है। जो तीसरी डिक्शनरी की जो हम बात कर रहे थे, ट्रांजिशंस, ये, ये स्टोर करती है पॉसिबल वैल्यूज। डू के बाद अगर आई आएगा, अगर यूजर ने पहला वर्ड डू और उसके बाद आई टाइप किया है तो क्या चांसेस हैं उसके डेटाबेस में क्या है। इसके बाद नॉर्मली लोगों ने लाइक टाइप किया है। अगर यूजर ने आई टाइप किया उसके बाद लाइक टाइप किया तो लोगों ने एम एल, रीडिंग और फ्लावर तीनों बराबर बराबर टाइप किया है, तो इसलिए इसलिए इसकी प्रोबेबिलिटी डिवाइड कर दिया। ठीक है, तो अब मैं आपको लेके चलता हूँ एक्चुअल एल्गोरिथम इम्प्लीमेंटेशन पे। तो मैंने यहाँ पे तीन मेन फंक्शन बनाए हैं। सबसे पहला है ट्रेन मार्को मॉडल, जो इंटरनली कॉल करता है गेट नेक्स्ट प्रोबेबिलिटी को, और जो और इंटरनली ये कॉल आता है एक्सपेंड डिक्शनरी। हमको नेक्स्ट वर्ड लेने के लिए मैंने एक फंक्शन बनाया है नेक्स्ट वर्ड, और मैंने उसको एक टपल सप्लाई किया है। ये सिंपल प्रिंट यूसेज है। नीचे जो आपको आप देख रहे हैं, ए, मैं कुछ टाइप कर रहा हूँ, वो इनपुट ले रहा है और उसके बाद कुछ सजेशन दे रहा है, वो सारा कोड लाइन 69 से 90, 91 के बीच में है। आप C V R, M S V C R T को मैंने इसलिए यूज़ किया ताकि मैं कैरेक्टर बाय कैरेक्टर यूज़र से इंसर्ट करवा सकूं और उसको मैनिपुलेट कर। आप इस लॉजिक को अपने हिसाब से रिमूव कर सकते हैं अगर आप इसको किसी और क्लाइंट पे, फॉर एग्जांपल आपको वेब सिस्टम में या जावास्क्रिप्ट में या कहीं यूज़ करना चाहते हैं, आप इसको रिप्लेस कर सकते हैं अपनी प्रेफर्ड लैंग्वेज। ये सिर्फ एक क्लाइंट है, मेन कोड इसका इससे ऊपर है, 62 लाइन नंबर से पहले है। यहाँ पे मैंने ये चेक किया कि अगर आप यूज़र ने नेक्स्ट लाइन एंटर करता है तो प्रोग्राम स्टॉप हो जाएगा। अगर यूज़र टैब टाइप करता है तो वो नया करेक्टर नहीं लेगा, सिर्फ सजेशन दे देगा और वो इस कोड में फ्लो कर जाएगा। अगर वो यूज़र टैब नहीं टाइप करता है तो वो सिंपली वो एक गेट करेक्टर लेगा, उस करेक्टर को वो सिंपली प्रिंट करवा देगा एज इट इज, और जो मैंने एक सेंटेंस नाम का स्ट्रिंग बन, स्ट्रिंग वेरिएबल बनाया है वो उसमें अपेंड कर देगा, तो हमारी जो स्ट्रिंग है वो बड़ी होती जाएगी। नीचे लाइन नंबर 81 के बाद अगर वो स्पेस आता है तो मैंने इस अपनी स्ट्रिंग को स्प्लिट किया वर्ड्स में और मैंने अपना नेक्स्ट वर्ड वाला फंक्शन कॉल किया। इसको मैंने सप्लाई किया है वर्ड बाय वर्ड। मैं इसको एक टपल बना के भेज रहा हूँ आई स्पेस लाइक, तो मैंने इसको टपल के अंदर पहला दिया आई, दूसरा दिया लाइक। ये क्या चेक करता है, अगर उसमें सिर्फ एक वर्ड आया है, इसका मतलब ये सिर्फ पहला वर्ड है। अगर पहला वर्ड आया है तो देखता है कि सेकंड वर्ड के अंदर वो क्या सजेशन, क्या पॉसिबल वैल्यूज थी। अगर वो पॉसिबल वैल्यूज है तो देगा, नहीं तो वो ब्लैंक दे देगा। अगर हम पूरा एक टपल देते हैं, फॉर एग्जांपल हमने यूजर ने टाइप किया सपोज यू लाइक, तो वो इस ट्रांजिशन के मैट्रिक्स में जाएगा, ट्रांजिशन में जाके देखेगा कि यू लाइक कहाँ पे है, और यू लाइक के बाद जो डिक्शनरी आई है उनकी कीज को उठा के एज ए लिस्ट सप्लाई कर देगा। तो ये प्रोग्राम का फ्लो एज ए क्लाइंट हो गया। आपको ये वाला पार्ट नीचे क्लियर हो चुका है। अब चलते हैं ऊपर, ट्रेन मार्को मॉडल में क्या है। यहाँ पर जो हमारे पास ट्रेनिंग डेटा था हम उसको रीड करते हैं लाइन बाय लाइन, उसको हम लोअर केस में ले जाके उसके टुकड़े करते हैं तो वर्ड बाय वर्ड, जिनको टोकन्स लिया, और हर टोकन के लिए आ, हमने क्या किया, अगर वो पहला करेक्टर जीरोथ पोजीशन पे था, इसका मतलब वो फर्स्ट करेक्ट फर्स्ट पॉसिबल वर्ड्स में जाना चाहिए, फर्स्ट पॉसिबल वर्ड उस स्ट्रिंग का पहला वर्ड, तो वो हमने उसमें डाल दिया। अदरवाइज या तो वो डिक्शनरी में जाए, या तो वो सेकंड पॉसिबल वर्ड में जाएगा, या फिर वो आपका ट्रांजिशन में जाएगा। तो हमने यही चेक किया, अगर यहाँ पे आई इज इक्वल टू वन है, यानी कि वो नेक्स्ट वर्ड है, तो हमने क्या किया, एक एक्सपेंड डिक्शनरी फंक्शन कॉल किया जिसने उसके कॉरस्पॉन्डिंग देखा कि उसके अंदर अगर कोई वैल्यू है तो वो उसकी प्रोबेबिलिटी कैलकुलेट करके ऐसे इस फॉर्म में इंसर्ट कर देगा, राइट। और अदरवाइज अगर वो पहला भी नहीं है और दूसरा भी नहीं है तो वो ट्रांजिशंस के अंदर डाल देगा। इसका सिर्फ इतना काम है, जो हम डिक्शनरी सप्लाई कर रहे हैं, first possible word, second possible word या फिर ट्रांजिशंस, एक्सपेंड डिक्शनरी उसमें रिलेवेंट प्लेस पे आपकी वैल्यूज को स्टोर कर देगा, राइट। और तो ये ट्रेन मॉडल सिर्फ इतना ही काम कर रहा है कि आपके तीनों डिक्शनरीज को पॉपुलेट कर रहा है। गेट नेक्स्ट प्रोबेबिलिटी आपका क्या करता है, आपकी जितनी वैल्यूज यहाँ पे आती हैं उनको डिवाइड करता है। सपोज आपका एम एल वर्ड तीन बार आया, आपका रीडिंग वर्ड दो बार आता है, और सपोज आपका फ्लावर वर्ड एक बार आता है, तो आपकी वो प्रोबेबिलिटीज को डिवाइड कर देगा। ये हो रहा है आपका लाइन नंबर सिक्सटीन टू एटीन पे।
आपके पास अगर आपका आई एग्जांपल हमने लिया था कि एम एल वर्ड तीन बार आया, रीडिंग वर्ड दो बार आया, तीन और दो पाँच और एक फ्लावर आया एक बार छः, तो तीन बटा छः ये फिफ्टी परसेंट हो जाएगा, point five reading two by three two by six हो जाएगा और ये वन बाई सिक्स हो जाएगा। टोटल प्रोबेबिलिटी आपकी वन रहेगी। तो फ्रेंड्स ये थी हम कोड कैसे इंप्लीमेंट किया है, आप इसको चला के देख सकते हैं। कोड मैंने गिटहब पे डाल दिया है। अब आते हैं मार्कोव चेन। आप इस कोड को ट्राई कीजिए, मार्कोव चेन कैसे काम करता है, स्टेट्स कैसे बनती हैं, इसी एग्जांपल के लिए स्टेट्स कैसे बनती है मैं नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए डाल दूंगा, ताकि आप दोनों को साइड बाय साइड चला के समझ सकें।